भारत की दिहास में 23 जैन्वरी का दिन बहुत ही महत्पून है यो तो हर दिन भगवान का बनाया होता है सूर्य धर्ती और चंद्रमा की ब्रह्माड की गती से समय चक्र चलता है और इस काल के भाल पर अपने कर्म से एक नए इतिहास बना कर कि कुछ लोग ऐसे हस्ताक्षर करके चले जाते हैं जिससे आने वाली पीड़ियां युगों युगों तक सदियों सदियों तक उनको याद करती है 23 जनवरी 1897 को एक ऐसे ही महापुर्ष का इस भारत वर्ष की धरती पर जन्म हुआ जिनको हम सुभाष चंदर बोष के नाम से जानते हैं और आज उनकी जैनती है जिस सुद्देश्य के लिए नेताजी सुभाष चंदर बोष का जन्म हुआ और जिसके लिए उन्होंने पूरा अपना जीवन अर्पित किया जिसके लिए एक एक पल जीए वो काम आज भी अधुरा है उस काम को हमें पूरा करना है जब याद करते हैं हम अपने उन पूरवजों को तो रदाए क्रतजिता से भर जाता है कि कितने कष्ट सहे होंगे किन विपरीद परिस्थितियों में उन लोगोंने काम किया होगा जिन अगरीजों के इस आमराज्य में कभी सुर्यास्त नहीं होता था उनको परास्त करने के उन्होंने मन में ठानी थी एक संकर्प लिया था कि मुझे किसी भी कीमत पर भारत में था कोई पराधिंता की बेडियों से जंजिरों से मुक्त करना है और उस समय जब देश में उनको कोई बहुत बड़ी मदद नहीं मिले किसी भी करनतिकारी को देश में कोई बहुत बड़ा सहयोग नहीं मिला क्योंकि जितने भी सताधिस थे जितने भी शासक थे वो सब ने अगरीजों के सामने समर्पन कर दिया था और जितने भी समाज के ताकतवर लोग थे उसमें भी लगबग लगबग सब सुविधा भोगी हो चुके थे किसी ने अपने आपको सर कहलाने में अपना गोरव समझा सर कटाने वाले तो बहुत कम थे सर कहलाने में अपना गोरव समझने वाले अंगरीजों की पिठ्ठू बन करके उनकी गुलाम बन करके उनकी दासतों में जीने वाले समर्थ लोगों की एक बहुत बड़ी शिंखला थी और करांतिकारियों को तो अपने घरों में कोई नहीं रोकता था उनका सहयोग करना तो बहुत दूर की बात रही आज तो हम इस देश में से इस पूरे भरष्ट तंतर को और विदेशी कंपनियों के लूट के शड़ी अंतर को समाप्त करने के लिए और इस देश में स्वदेशी तंतर की स्थापना के लिए खड़े हुएं तो कम से कम इस देश के 99 प्रतिश्ट लोग हमारे प्रतिश्ट आनुभूते रखते हैं तो करोड़ों लोग सहयोग तो करते हैं उस समय काम करना कितना मुश्किल था इस बात का अंदाजा भी हम नहीं लगा सकते तो जिस तरह से तमाम करनतिकारियों को सहयोग नहीं मिलता था और वो धरदर भटकते रहते थे कोई अपने घर में भी उनको रोग करके राजी नहीं था क्योंकि अंग्रेज को पता लग जाएगा तो वो हमारे कुलवंश का नाश कर देगा इस तरह की एक आशंका बनी रहती थी इसलिए करनतिकारियों का कोई सहयोग करने के लिए तयार नहीं था और जापान से मदद मागे और विश्व युद्धो के दोरान क्योंकि दो ध्रूव बन चुकी थे पूरे विश्व के और जापान जर्मनी बहुत से लोग इनकी साथ काम करने के लिए तयार हुए और 21 अक्टूबर 1943 में उन्होंने आजाद हिंद फोज की स्थापना किया और भारत को अपनी तरफ से आजाद घोशित कर दिया आजाद हिंद सरकार की भी घोशना कर दी उस समय भी बहुत उनको धोखा मिला अपने ही देश के अंदर धोखा मिला और उस समय की परिस्तियां यद्देपी पूरी अनुकूल नहीं थी और उन प्रतिकूल परिसितियों के बीच में भी पूरे देश में भी देश भक्त लोग ऐसे ने कि किसी भी वक्त में देश भक्त जो हैं हमेशे लोग मिट जाते हैं ये वीर प्रसूता हमारी भारत माता है और कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि शूर वीरों का क्राक्रमियों का कभ में भी बहुत लोग खड़े हो गए आज उनको हम सोतंतरता सेना नियादी के रूप में जानते हैं संघर्ष हुआ चाहे पूर्ण विजे ना मिली हो लेकिन अंग्रेजों कोई पता लगया कि आप ज्यादा वक्त तुम इस हिंदुस्तान पर राज नहीं कर सकते और उन्होंन एक युद्धाओं की तरह अपना धर्म निभाने के लिए पूरी देश के लोगों का आभवान किया और तुम मुझे खोन दो मैं तुम्हें आजादी दूँगा ये नारा आज हिंदुस्तान के एक संकल्प हिंदुस्तान के आज भी करोडों लोगों के दिलों में उठता ह है तो ये एक महापुर्ष को खाली याद करने का ही वक्त नहीं आज जिन परिस्तियों में से भारत गुजर रहा है आज हमें बहुत कुछ सोचने की जरूरत है और इसलिए हम कम से कम महापुर्षों की जैन्टी पर उनके बलिदान दीवस पर जिसके लिए उनका जन्म हो औ अपना बलिदान दिया उसको याद करके जरह अपने देश की प्रती जो हमारे करतब्वे हैं जो दाइत हैं उनको कभी-कभी तो याद करें हर दिन याद ना भी कर सके तो नेताशिस वास्चंद्र बुश की शौरे को उनके प्राक्रम को उनके देश की प्रती जो उनका संक उसको प्रणाम करते हुई